Hi friends, welcome on YourPedia and uh, tomorrow is the D day. कल आपका एग्जाम है CGPDTM mains का। All the very best to all of you. अगर आप मेरा वीडियो सुन रहे हैं और अभी भी आप तैयारी करने बैठे हुए हैं तो बुक्स वुक्स छोड़ दो, तैयारी करना बंद करो। Now does not matter, आप be very very calm and cool and composed, अपना बेस्ट देके आओ एग्जाम के अंदर। और जो टॉपिक छूट गए हैं हरी वरी नहीं करना, no hurry no worry this time, and be very very relaxed. Movie शूवीज देखो, एंजॉय करो अभी, and go tomorrow with preparation. ये डॉक्यूमेंट जो उन्होंने भेजा है आपको एनटीए ने, उसको पढ़ लेना। uh, सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि जो डॉक्यूमेंट उन्होंने आपसे मंगवाए हैं उनको लेके जाना, कुछ सर्टिफिकेट, कुछ डॉक्यूमेंट्स लिखा हुआ उसमें, आधार कार्ड वगैरह वो लेके जाना, जिसको भी हम पढ़ेंगे। प्लस एग्जामिनेशन हॉल में इन टाइम पहुंच जाना। जैसे आपको कुछ टाइम रखना चाहिए for certain uncertain things like traffic jam और समथिंग। जैसे अगर आप जा रहे हैं अपने पर्सनल व्हीकल में, ट्रैफिक जाम ना मिल जाए आपको, आपको किसी और री रूट ना करना पड़े, उसके लिए मेरे को स्ट्रांगली लगता है half an hour before you should plan to reach examination hall. When you reach there, don't talk to other students, don't bother about that. क्योंकि जब आप किसी से बात करते हैं, किसी ने कुछ बोल दिया तो आपका वो इम्पैक्ट डालता है and you may get you know little disturbed by what others are saying और स्पीकिंग और talking. Need not to do that, just be calm. तो अभी से काम हो जाओ, बिल्कुल आराम से अपना पेपर देने की ट्राई करना। और ये मत सोचो पेपर डिफिकल्ट आएगा, आसान आएगा, क्या आएगा। And do not go to examination hall with any kind of expectation. I am telling you that fact, this is very very you know important. आप कुछ मत सोचना कि मेरे मार्क्स इतने आएंगे, मैं पास होऊंगा, मेरे को इतना होना चाहिए। Don't think that, just give your best और आराम से अपना पेपर अटेम्प्ट करना। सब्जेक्टिव का और ऑब्जेक्टिव पेपर को अटेम्प्ट करने का अपना एक अलग वे है। जैसे आपको पेपर मिलेगा तो कई ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो आपको नहीं आएंगे, तो वो क्वेश्चंस आपको दोबारे से करने के लिए वापस आ सकते हैं आप। लेकिन मेरा एडवाइस ये है कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में जैसे आप करते चले गए तो आप वेट मत करना कि लास्ट में टिक करूंगा, कई बार टाइम नहीं मिलता। तो जो जो करते चले गए उनको टिक करते जाओ, और जो आपने टिक किया उसको चेंज करना चाहते हो तो चेंज की ऑप्शन होती है वहां पे। अगर ऑप्शन होगी तो आप वहां पे अपने रफ पेज पे लिख लेना कि this question I again want to check. कई बार टाइम नहीं मिलता, so you can go for it. And there is a negative marking in objective paper, so you should not guess any question blindly. Blind guess नहीं करना है। अगर हाँ 50-50% guess है, you can do that कि 50% you are sure, 50% you are not sure, out of two choice one can be answer, that blind guess you can do if only it is 50%. But out of four choice you are not sure which one to tick, don't do that, क्योंकि वो ज्यादा रिस्क हो जाएगा। तो blind guess always creates trouble, उसमें मार्क्स कटते हैं तुम्हारे। Don't go for blind guess, go for blind guess only if out of two choices you are sure that out of these one is the answer, but which one you are not sure, तो वहां पे अपना आप ब्लाइंड गेस ले सकते हैं। That is how you have to do.
बाकी ये आपने सारा चीज उन्होंने दे रखा है आपको कि आपके, अ, admit card के ऊपर रिपोर्टिंग टाइम भी दे रखा है, उस रिपोर्टिंग टाइम से हाफ एन आवर पहले आपको पहुँचना चाहिए। अ, मेरे को लगता है उससे, अ, टाइम जो उन्होंने दे रखा होगा उससे हाफ एन आवर पहले बोल रहा हूँ, आपको पहुँचना चाहिए। सारे के सारा चीजें उन्होंने दे रखी हैं और पहले ही अपना वेन्यू कहाँ पे है उसको पता कर लेना। सम पीपल डोंट नो कि कहाँ पे सेंटर है, सो एटलीस्ट आस्क समबडी कि कैसे जाना है, कैसे पहुँचना है, कितना टाइम लगेगा, प्लीज आस्क फॉर दैट। उसके बाद, अ, ऑब्वियसली ये कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपके पास होने चाहिए। एनटीए की वेबसाइट से आपका admit card निकलेगा, फिर आपको पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लेके जाने हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो बोर्ड में इन्होंने करके रखा है, this is something which is very very important. ID card वगैरह क्या होना चाहिए, प्लीज टेक दिस। 5 number is very very important, क्या आपको डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं, डू दैट। उसके बाद साइंटिफिक कैलकुलेटर होता है, प्रो-, प्रोग्रामेबल कैलकुलेटर अलाउड नहीं है, साइंटिफिक कैलकुलेटर अलाउड है, तो वही साइंटिफिक कैलकुलेटर आपको लेके जाना है, राइट। एंड ये पेपर 2 में ही यूज करोगे आप। एंड, uh, जो आपको पेन लेके जाना है वो ball point pen, transparent, simple transparent ball point pen, that simply means जो आपका पेन होता है जिससे आप लिखते हो, that you can take. And I think blue and black will be permissible if I am not wrong, क्योंकि कहीं मेंशन तो नहीं किया है, लेकिन वो वहाँ पे आप ले जा सकते हैं। अ, आपके कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर है पेपर सारे का सारा, तो इसके बारे में अगर आपने पेपर कभी दिया है कंप्यूटर स्क्रीन पे, you people will be knowing how it is to be done. लेकिन वहाँ जाके थोड़ी देर आपको कंफर्टेबल फील करना है, how you are using it and how you are to, uh, basically make use of that particular thing. Uh, ये चीजें नहीं ले जानी है, इसको ध्यान से पढ़ लेना, ये चीजें आप नहीं ले जा सकते। So these things are not to be taken, right. And, uh, diabetic students के लिए कुछ दिया हुआ है, you can take this and all these things. Yes, uh, blank paper sheets rough work के लिए आपको दी जाएँगी और उन्होंने अपना, उनको ऊपर आपको नाम लिखना है, रोल नंबर लिखना है। कई बार क्या होता है, इनविजिलेटर ना आपके पास आ जाता है, आपको एग्जाम देते देते डिस्टर्ब करता है अगर आपने ये चीज नहीं किया हो। जैसे आपके पास जो शीट पड़ी है, साथ में एक और एग्जाम दे रहा है बच्चा, आपने उस ब्लैंक शीट के ऊपर अपना रोल नंबर और नाम लिखना है। अगर नहीं करोगे, somebody will come and you know, uh, disturb you while you are writing the paper. तो इसको, uh, ये चीजें नोट कर लेना ध्यान से कि आपको ये सब, सब आपको, आपको करना है and you have to do this very meticulously. या नेक्स्ट इज, uh, admit card. ये आपको, uh, भर के अपना, uh, ड्रॉप बॉक्स में डालना है before you leave the examination hall. ये एनी, एनी वे आपको जो इनविजिलेटर होंगे ये आपको सारा बता देंगे how you are to do it. और उसके बाद जो सब्जेक्ट जब आपको पेपर मिलेगा तो आपको बहुत अच्छे तरीके से उसके ऊपर जो इंस्ट्रक्शंस है, those instructions you are to read.
Now friends, as far as the paper one is concerned, उसमें कोई ट्रबल नहीं है। उसमें दिया हुआ है कि कौन कौन सा सेक्शन है, कैसे आपको अटेम्प्ट करना है। इसमें एक ही पॉइंट मैं आपको बोलूंगा, अगर आपको लगता है कि आपका कोई पर्टिकुलर सेक्शन बहुत स्ट्रांग है, जैसे एलिमेंट्री मैथमेटिक्स अच्छा लगता है आपको, तो start with maybe elementary mathematics if that option is there. आपको यहाँ पे पांच सेक्शन होंगे, I do not know कि पांच सेक्शन अलग-अलग पॉपअप होगा या नहीं होगा, but what make sense is, जैसे अगर आपका पहला ही सेक्शन गलत हो जाए, खराब हो जाए, तो उसका इंपैक्ट सारे पेपर पे पड़ता है। इसलिए सब्जेक्टिव पेपर में वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है जिसमें आप बहुत कंफर्टेबल हैं, और ऑब्जेक्टिव में वो सेक्शन अटेम्प्ट करना है जिसमें आप बहुत कंफर्टेबल हैं। Suppose you fear elementary mathematics, then I don't think it makes sense to touch elementary mathematics in the beginning में भी। तो आप बाकी सेक्शंस को कवर कर सकते हैं, but that you need to see वहां पे किस तरीके से sections are popping up, that you need to check it. बाकी मैंने आपको बताया कि अगर सपोज आप क्वेश्चंस करते चले गए, ऑब्जेक्टिव टाइप में आपको टाइम नहीं होता कि दोबारा वापस आके आप चेक करोगे, तो अगर कहीं पे गेस मारना है तो आप मार सकते हैं और उसके बाद आप आगे चल सकते हैं। You need to proceed forward. Uh, क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्क है और minus one fourth negative mark है, सो जहां पे भी दो चॉइस में से एक आपको श्योर है कि दो में से एक आंसर है, वहां पे ब्लाइंड गेस आप मार सकते हैं, that helps. लेकिन आपको चारों में से कोई भी नहीं पता तो आप ब्लाइंड गेस उसमें आपको नहीं करना है, that does not help you and that is something which is not good. Now as far as the subjective paper is concerned, there are only two kind of questions. One is 4 mark, another is 25 mark. 25 mark के आपके पास 8 questions हैं and that is something which is very very important. मेरे को लगता है कि 25 मार्क्स को अटेम्प्ट करने के लिए आपको बहुत अच्छे तरीके से उसको लिखना है और आपके ये जो क्वेश्चंस हैं 8 क्वेश्चंस 25 मार्क के, इनमें आइडेंटिफाई करो कि कौन सा क्वेश्चन बेस्ट है जो आप बहुत अच्छे तरीके से लिख सकते हैं, उसको सबसे पहले अटेम्प्ट करना चाहिए तुम्हें, उसके बाद नेक्स्ट, उसके बाद नेक्स्ट। और सपोज इन 8 में से 2 क्वेश्चंस आपको नहीं आते, उनका पार्शियल पार्ट ही आता है, कुछ पार्ट ही आता है, तो उसको जितना पार्ट तुम्हें आता है उसको लास्ट में अटेम्प्ट करो। Do not attempt the question जो आपको नहीं आता इन द बिगिनिंग। अब इसमें भी कौन सा सेक्शन आप पहले अटेम्प्ट कर सकते हैं, मेरे को लगता है आप 1 टू 25 तो इकट्ठे ही करने पड़ेंगे, 26 टू 33 भी इकट्ठे करने पड़ेंगे, लेकिन आपको वो क्वेश्चन पहले अटेम्प्ट करने चाहिए जो आपको अच्छे आते हैं। वाई? बिकॉज इन्विजिलेटर जो आप, जो आपका पेपर चेक करेगा वो एक इमेज बनाता है आपके बारे में in the, in the beginning itself. जब आप अटेम्प्ट करना स्टार्ट करेंगे वो एक इमेज बनाएगा और वो इमेज एक बाइसिंग प्रोड्यूस करता है और उससे आपको मार्क्स मिलता है। लेट से आपने पहले 5 क्वेश्चन बहुत अच्छे अटेम्प्ट किए, छठा क्वेश्चन उतना अच्छा नहीं है पर still I give you good marks छठे में भी, जिसमें आपको पांच में चार नंबर, सपोज 25 में से आपको 15 नंबर मिलने चाहिए, मैं आपको उसमें से 17 नंबर दे दूंगा।
ओनली बिकॉज आपने पिछले अच्छे अटेम्प्ट किए हैं। एंड सिमिलरली अगर आपने एक क्वेश्चन जो अच्छा अटेम्प्ट नहीं किया शुरू में, you have not attempted question in the beginning very nicely, तो उसके बाद के अगर अच्छा भी अटेम्प्ट करोगे उसमें आपके नंबर कम होते चले जाएंगे। So friends, it make sense कि आप वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करो जो क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे तरीके से आता है। एक चीज वहां पे जाके कंफर्म करना, whether can you attempt any question in any sequence. I mean, can you attempt question number 10 first and then question number 16 first and then question number, can you do that or not? वो इंस्ट्रक्शन पे लिखा होगा वहां पे, एंड अकॉर्डिंगली, uh, आपको वहां पे जाके देखना है how you can attempt it. और जैसे तुम्हें क्वेश्चन पेपर आया तो ये चेक कर लेना कि कौन से क्वेश्चंस में तुम्हें बहुत अच्छे तरीके से पहले आता है, कौन कौन से क्वेश्चन तुम अटेम्प्ट करोगे पहले, and then how that is how you have to go for it. And second you have to do is like you have to divide the time. You have 180 minutes, 180 minutes for 300 marks. That simply means you divide it, तो आपको एक मार्क पे 2 मिनट मिल रहे हैं। दैट मींस 25 जो आपका एक मार्क के ऊपर आपको 2 मिनट स्पेंड करने हैं, 300 मतलब, अ, आपको 180 मिनट 300 मार्क्स, तो 2 मार्क्स पे 1 minute, that is what I am saying. So 25 number के क्वेश्चन को 10 मिनट से ज्यादा नहीं लगाना चाहिए तुम्हें, 10 मिनट से ज्यादा उसमें नहीं लगना चाहिए, और ये जो 4 मार्क का है उसको 2 या 3 मिनट लगना चाहिए। एग्री? सो आपके पास अगर 4 मार्क के क्वेश्चन को तुम 5 मिनट लगा रहे हो, दैट इज नॉट गुड। तो 4 मार्क मेरे को लगता है 5-6 लाइंस में होना चाहिए, और ये आपका जो 25 नंबर का है ये भी तुम्हारा कोई एक पेज में होना चाहिए। तो आप अकॉर्डिंगली वहां पे देखो, उन्होंने कुछ लिखा तो नहीं, वर्ड लिमिट तो नहीं देखी है, यहाँ पे उसने मेंशन नहीं किया, लेकिन वहां पे इंस्ट्रक्शन में देखना वर्ड लिमिट है कि नहीं। Let me repeat it once again, आपको 25 मार्क्स का जो, अ, क्वेश्चन पेपर, आपको 25 मार्क्स का क्वेश्चन है, उसको तुम्हें 10 से 15 मिनट से ज्यादा नहीं लगना चाहिए, 15 मिनट से ज्यादा नहीं लगाना है 25 मार्क में। सिमिलरली 4 मार्क में तुम्हें 2 3 4 मिनट से ऊपर नहीं लगाना है। वर्ड लिमिट क्या है वहां चेक करना कितनी होगी, अगर नहीं मेंशन किया वर्ड लिमिट तो मान के चलना 4, अ, मार्क्स का जो क्वेश्चन है, 4 mark question, that word limit should be like you know, uh, small 5-6 lines, and 25 marks will be 1 page or 1.5 page or 2 page, something like that. So just check it out. And rest I think is all okay friends, जो मेरे को लग रहा है बाकी सारा ठीक है, बाकी यही सारी इंस्ट्रक्शन दी है। ये डॉक्यूमेंट मैं भेज रहा हूं आपको, इसको गो थ्रू कर लो। And, uh, uh, the last thing is like enjoy the paper, uh, least expectation से जाना हो गया अगर सिलेक्शन तब भी अच्छा है, नहीं हो गया तब भी अच्छा है, you will get better opportunities, there is nothing to worry in the life, just enjoy the process. जो भी तुमने तैयारी की है उसका बेस्ट वहां दे के आओ, and unexpected results come when you go with the positivity, with the positive mindset in the examination hall. Go with smiling face, come out with a smiling face, irrespective of what you do in the examination hall. All the very best. I'll catch you later. Thank you.